तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और डेली एक्सरसाइज करते होंगे और पूरा मन लगाकर एक्सरसाइज करते होंगे, पूरे ध्यान दे करके और पूरा कंसंट्रेशन से। हमारा जो अंग पर, जिस अंग के लिए हम एक्सरसाइज कर रहे हैं उस अंग पर फोकस दे करके एक्सरसाइज कर रहे होंगे और तन मन धन से पूर्ण रूप से एक्सरसाइज में लिप्त होकर के एक्सरसाइज करेंगे। तो और हमें उम्मीद करता हूँ उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ज़रूर फ़ायदा मिलता होगा और हमारे हम जो एक्सरसाइज आपको बताते हैं और उम्मीद है कि आप लोग भी फॉलो करते होंगे। तो दोस्तों, आज फिर से हम एक नए वीडियो लेकर के आए हैं आप लोगों के साथ और उस नए वीडियो में आज हम मसल के लिए एक्सरसाइज बताएंगे। जो हमारा पीछे का जो मसल है दोस्तों, जो जिस मसल के मतलब स्पाइन, हम लोगों का जो जो spinalcordinjury का केस है, तो हम लोगों के लिए दोस्तों सबसे बड़ी समस्या होती है पीछे का मसल। और पीछे का मसल जो है सो सुन्न पड़ जाता है, उसमें कुछ पता चलता नहीं है। तो इसमें होता यह है कि रगड़ पड़ते पड़ते रगड़ पड़ते पड़ते और सीधा लेटे हुए पीछे पीछे लेटे होते लेटे लेटे वहाँ का चमड़ा जो है सो बिल्कुल हार्ड हो जाता है और गर्मी से पसीना से सीज करके चमड़ा जो है सो वहाँ पर चमड़ा का परत ऊपर से धीरे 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 छिलने लगता है, सड़ने लगता है और वहाँ पर दर्द हमको सुन्न हुआ रहता है, इसलिए दर्द का एहसास होता नहीं है। अगर दर्द हो तब तो हम चिल्लाएंगे या दवा मारेंगे या किसी को कहेंगे कि हमको करवट कर दो, हमको दर्द हो रहा है, लेकिन दर्द का एहसास नहीं होता है तो अपना पड़े रहते हैं, क्या टेंशन है। और वही एक न वही कुछ दिन में घाव का विस्तार रूप ले लेता है और उसे बेड सोर कहते हैं और जल्दी ठीक नहीं होता रहता है, क्योंकि खून का संचार वहाँ होता नहीं है तो जल्दी ठीक नहीं होता है। तो दोस्तों, जो लोग बैठ करके, जो लोग बैठ जाते हैं या पैर जिनका उठ रहा है और थोड़ा मोमेंट आ गया है बॉडी में, तो उन लोगों के लिए तो एक्सरसाइज है और कुछ एक्सरसाइज हम बताए हैं, तो यहाँ स्क्रीन पर बगल में एक्सरसाइज हम करते हैं वो चलता रहेगा, क्योंकि हमारे पास वैसा सुविधा नहीं है कैमरा का और लाइन का कि मैं एक साथ एक्सरसाइज और प्रैक्टिकली एक्सरसाइज के साथ साथ हम डॉक्यूमेंट्री करते रहें, तो हम अलग से एक्सरसाइज लोड कर रहे हैं। जो एक्सरसाइज है वो पीछे मसल के लिए ही है कि पीछे का मसल जो सूख करके सूख सूख जाता है, लूज हो जाता है, पता ही नहीं चलता है कि मसल है कि नहीं। जैसे हमको पहले पहली बार कुर्सी पर बैठा दिया, लकड़ी की कुर्सी कुर्सी पर, तो ऐसा लगा कि कुर्सी पर कांटा है रखा, मतलब मांस है ही नहीं, केवल हड्डी हमारा ठक से कुर्सी पर बैठ गया है। मतलब हम लगभग दस सेकंड भी नहीं बैठ पाए और जोर जोर से चिल्लाने लगे। जल्दी से हमको फिर उठा करके बिस्तर पर के रखा सब लकड़ी की कुर्सी पर। ऐसा था हमारा मसल, मतलब पीछे बिल्कुल। तो देख लीजिए जो दोस्तों, जैसा कि ये हमारा मसल है पीछे का, ये मसल जो है और ये जो मसल है हमारा, ये मसल है, फिर ये मसल है, ये सभी जो मसल हैं दोस्तों, ये बिल्कुल लूज पड़ जाते हैं और सूख जाता है और इसमें जो है सो रगड़ पड़ने लगता है। रगड़ पड़ते पड़ते यहाँ पर घाव का रूप ले लेता है, यहाँ पर घाव का रूप ले लेता है। और ये जो मसल है बिल्कुल लूज हो जाता है यहाँ पर तो जो है सो। तो इसमें करना क्या है दोस्तों कि इसके लिए जो लोग जिनको खड़ा नहीं हुआ हो, जो खड़ा नहीं होते हैं, जो बैठ नहीं पाते हैं ठीक से, या जिनका पैर थोड़ा भी नहीं उठता है, तो उनको करना है कि उनको करवट कर देना है, करवट सुला देना है, या फिर पेट के बल तो वो नहीं हो पाएंगे, करवट सुला देना है। करवट सुलाने के बाद उनको जो है सो मसाज करना है, मसल पर, मसल पर मसाज करना है। और उसके लिए एक तेल है मसाज करने के लिए। तो दोस्तों उसके लिए एक तेल तो हम बता दिए हैं पहले ही वीडियो में कि वो नारियल तेल, कपूर और जो है सो क्या बोलते हैं कि हल्दी का रस वाला तेल। और दूसरा हम ये मसल जो हमारा है लूज हो जाता है और सुबह अगर उठते हैं तो ऐसा लगता है कि पैर सीधा ही नहीं हो रहा है, अगर पैर मोड़ करके सो गए हों, या मतलब जैसे लगता है पूरा मांस के पकड़ लिया है कोई ऐसे कर करके जकड़ लिया हो, इस टाइप का हो जाता है। तो उसमें करना क्या है कि जैसे करवट करके हमको लिटाएंगे तो लिटाने के बाद जो है सो सरसों का तेल, जो सरसों का तेल होता है घर में खाने वाला, या रॉ तेल होना चाहिए जो प्योर सरसों का तेल हो, उसमें लहसुन डाल देना है। लहसुन का जैसे मान लीजिए सौ ग्राम तेल है तो उसमें सौ ग्राम लहसुन डाल देना है, सौ या हाँ पूरा सौ ग्राम लहसुन डाल देना है उस तेल में, या सौ ग्राम में पचास ग्राम लहसुन डालें, ज़्यादा नहीं, पचास ग्राम लहसुन डालिएगा। और उसको पका लेना है तेल में, ठंडे आंच पर, मतलब धी धीमी आंच पर उसको पकाना है। पकते पकते वो लहसुन जो है सो सूख करके काला पड़ जाता है, उसका रस निकल जाता है। फिर लहसुन आप छान के उसमें से निकाल दीजिए और उस तेल को जो है सो पीठ से ले करके और पूरा पीछे का जो मसल है, जांघ, पोन का मसल, जांघ और जो काप मसल होता है नीचे, घुटना से नीचे वाला, उसको सारे मसल पर जो है सो मसाज करना है। तो ऐसे करके मसाज करना है। मसाज जो है सो हमारी माँ बहन या <clears throat> जो भी हैं हमारे परिवार में, वो, वो हमें मसल कर मसाज कर देंगे डेली दो बार तीन बार। मसाज करने के बाद जो मसल होता है उस मसल पर हम धीरे धीरे ऐसे ऐसे करके मान लीजिए स्लो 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 लगभग दो सौ बार तीन सौ बार जो है सो दो, दोनों को पकड़ करके और जो है सो मसल पर जो है सो ऐसे करके देंगे।
तो इससे जो होता क्या है कि मसल का मोमेंट जो है सो बनता रहता है, बनता रहता है। आधा घंटा तक ऐसे करना है। और फिजियोथेरेपी डॉक्टर आते हैं तो वो क्या करता है, करते हैं कि उनको एक मशीन होता है जो वाइब्रेशन देता रहता है बिजली से, और वो वो क्या कहते हैं, ओमनी जेल वाला मलहम मंगाते हैं। और लगभग महीना में हमको बीस गो पंद्रह गो मलहम जो है सो महंगा आता है, बीस गो पंद्रह गो मलहम महीने एक महीना में लगा करके और उसको फेंक देते थे, पूरा लगा करके गो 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 चला देते थे। तो उससे तो अच्छा समझते हैं कि हम जो ये सरसों का तेल है उसमें नारियल ये, ये लहसुन पका लेंगे। और जिनको दर्द है, जिनको दर्द ज़्यादा है, वो उनमें क्या करेंगे कि भांग का बीज डाल देंगे। कहीं से मंगा ले भांग का बीज, गांव देहात में मिल जाता है आसानी से। भांग जो होता है खेत में जंगल की तरह मिलता रहता है खेत में, तो उसका बीज ले ले सूखा हुआ, उस बीज को जो है सो थोड़ा हल्का फोड़ दे कुछ करके, और उसको तेल में वही जिस समय लहसुन डालते हैं उस समय तेल में डाल दे पकने के लिए। उस तेल को छान कर रख लीजिए और उस तेल का जो है सो मालिश करना है। दो बार तीन बार मसल पर जो है सो मालिश करना है। मालिश करने के बाद जो है सो उस पर जो हम बताए हैं वाइब्रेशन ऐसे देना है मसाज पर रोज़। इससे होगा कि आपको जो बेड सोर नहीं होगा सबसे पहले। उसके बाद आपको जो खिंचाव होता है, तनाव होता है, वो नहीं होगा। मसल में कंपन आएगा, मसल में जो है सो धीरे धीरे मोमेंट आएगा, हल्का हल्का उसका संचार बना रहेगा खून का। और जो आपको वहाँ पर इन्फेक्शन जो होता है, चमड़ा टाइट हो जाना, इन्फेक्शन हो जाना, फोड़ा बन जाना, घाव बन जाना, इससे जो है सो बचाव होगा। हमारा, हम अभी पीछे का पिक्चर हम दिखाए हैं अपने पीठ का, आप देख लीजिएगा कितना प्लेन है हमारा ऑपरेशन। देखिएगा कि वो भी अब धीरे धीरे लगता है दो साल में मिट जाएगा। इतना क्लीन हमको कर दिया है लहसुन वाला तेल और ये नारियल वाला तेल हम अभी तक यूज कर रहे हैं। दोस्तों लहसुन और सरसों तेल का लोग का जो नाम सुनता है ना तो लोग हंसने लगता है। ये ये तो बहुत पुराना बात है, पुराना कहावत में लोग कहता था ऐसे हंसने लगता है, लेकिन दोस्तों हंसने वाली बात नहीं है, बहुत ही कारगर चीज़ है लहसुन का, लहसुन वाला तेल। अगर कुठ मिल जाए आपको, कुठ जो है सो हाट उट में जो पंसारी वाला रहता है वो कुठ रखता है, कुठ अगर मिल जाए तो कुठ को कूच करके और उसको कुठ को जो है सो खाया भी जाता है। दर्द के लिए दोस्तों, कुठ के लिए कुठ को खाया भी जाता है और कुठ को तेल में मिला करके भी लगाते हैं, ये बहुत फ़ायदा करता है दोस्तों। और ये लगातार दो साल तीन साल लगता है नियमतः मतलब कर लीजिए कि हमको डेली दो बार तीन बार हमको करना है, अगर हमको खड़ा होना है तब, अगर मसल हम तो दोस्तों जो हमारा ये हम बता रहे थे तेल, जो हम तेल जो है वो हमको बराबर नियमतः लगाते रहना है और लगाते लगाते जो है सो मसल को जो है सो फेवरेट रखना है और तेल का यूज करना है और अच्छे से एक्सरसाइज भी करना है। तो अब वीडियो को अब यहीं पर ख़त्म करते हैं दोस्तों। तो आप लोग एक्सरसाइज अच्छे से करते रहें और जो हम तेल बताए हैं उसका उपयोग कीजिए और एक्सरसाइज कीजिए अच्छे से। तब तक के लिए अब फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए हम इजाज़त दीजिए। तब तक के लिए राम राम, जय श्री।